pivot table तो समझ गए हो, pivot table कैसे इंसर्ट कराना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखो, ये ये तुम्हारा डेटा है, यहाँ पर तुमने ग्रेड कैलकुलेट किया था, तो ग्रेड देखो गलती हो जाने पे इस तरीके से आता है। ये देखो गलती कहाँ हुआ है उसको देख लेते हैं कि आपने गलती कहाँ किया है, ठीक है। मैं इसको हटाता हूँ और एक बार फिर से ग्रेड दिखा देता हूँ, फिर चलते हैं pivot chart के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इफ लगाओगे, यहाँ पे एक और फंक्शन है स्विच, आप स्विच की मदद से भी ग्रेड कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए स्विच आपको मिल रहा है, लेकिन फिलहाल हम यहाँ पे इफ ही लगाएंगे। देखिए इफ लगाया और ये जो एवरेज है इसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करके अब देखिए इसका सेल एड्रेस आ गया J two is greater than equal to eighty five comma, ऐसे में कौन सा ग्रेड आ जाएगा, ए प्लस प्लस। तो यहाँ लिख दीजिए ए प्लस प्लस, कॉमा लगाइए, फिर इसके अंदर इफ, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम नेस्टेड if. क्या कहते हैं, नेस्टेड if, यानी कि फॉर्मूले के अंदर फॉर्मूला, फंक्शन के अंदर फंक्शन जब लगता है तो उसे नेस्टेड फॉर्मूला या फंक्शन कहते हैं, ठीक है। फिर इसी को लेना है आपको, is greater than equal to करना है और ऐसे में यहाँ सेवेंटी फाइव करेंगे और ऐसे में कौन सा ग्रेड आएगा, ए ग्रेड आएगा। और फिर यहाँ पर कॉमा लगा करके इफ लगाना है और इफ लगा करके ब्रैकेट को ओपन करिए और ब्रैकेट को ओपन करने के बाद इसी को सेलेक्ट कर लीजिए, जैसे मैंने किया बिल्कुल वैसे ही आपको भी कर लेना है, ठीक है। और यहाँ से जाते हैं तो is greater than equal to, अब क्या करेंगे तो यहाँ हो जाएगा sixty five comma double comma में क्या कर देंगे, डबल कॉमा में इस बार कर देंगे हम बी ग्रेड, ठीक है। फिर यहाँ पे कॉमा लगा के इफ लगाएंगे, ब्रैकेट को करेंगे ओपन और इसको सेलेक्ट करेंगे, यानी एवरेज को सेलेक्ट करेंगे, पहला वाला सेलेक्ट करेंगे और नीचे उसको ड्रैग कर देंगे। तो इनेबल फिल हैंडल होने के चलते excel में इनेबल फिल हैंडल होता है, जिसके चलते ये ऑटोमेटिक सबका आता चला जाएगा, ठीक है। तो is greater than equal to, अब क्या करेंगे पचपन कर देंगे, पैंसठ तक तो आ ही चुके हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा सी ग्रेड और एट लास्ट यहाँ पर कॉमा देके इफ लगाएंगे और यहाँ पर इसी को सेलेक्ट करके फिर is greater than equal to करेंगे, कॉमा देंगे और यहाँ पे कर देंगे डी ग्रेड। क्योंकि इफ में दो कंडीशन होती है, ट्रू की और फॉल्स की, तो ट्रू में डी ग्रेड आ जाएगा, अगर फॉल्स हुई कंडीशन तो कौन सा ग्रेड आएगा, फेल ग्रेड आएगा, यानी एफ ग्रेड कर देते हैं, यहाँ पे एफ लिख देते हैं। अब बाकी सारे ब्रैकेट्स को क्लोज करके एंटर कर दीजिएगा और एंटर करने पे यहाँ पे आपको ग्रेड दिखाई क्या पड़ रहा है, डी ग्रेड। कौन सा ग्रेड, डी ग्रेड, ठीक है। अब यहाँ पे डबल क्लिक कीजिएगा तो सबका आ जाएगा, तो ये करेक्ट है आपका, ठीक है। देख सकते हैं pivot table बनाना था तो डेटा में कहीं पर भी क्लिक करके क्या करते थे हम, इंसर्ट पे जाते थे, टेबल पे जाते थे और ये pivot table यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है। इसके बाद हमें pivot table तो बनानी नहीं है, तो यहां पर देखिए excel थ्री सिक्सटी फाइव के अंदर ये है pivot chart. क्या है, pivot chart. तो यहां पर जाकर के अगर चार्ट और टेबल दोनों चाहिए, अगर केवल चार्ट चाहिए तो इस पर क्लिक कर दीजिए और चार्ट और टेबल दोनों चाहिए तो यहां पे आप क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। कह रहा है कि न्यू वर्कशीट पे चाहिए ये, तो हम नई वर्कशीट पे ले लेंगे। अगर एग्जिस्टिंग कर देते हैं तो आप देखेंगे कि इसी शीट पे आ जाएगा, लेकिन हमें क्या करना है, न्यू वर्कशीट पे चाहिए ये, तो ये न्यू वर्कशीट पे क्लिक करके और यहां से ओके कर दीजिएगा तो ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा। और जैसे यहां पर हम इसको फिल्टर कर लेते हैं रोल नंबर के बेस पे, और फिर यहां पर डेटा कौन कौन सा चाहिए, नेम चाहिए, फिर क्या चाहिए, यहाँ से सब्जेक्ट वन चाहिए, फिर सब्जेक्ट टू चाहिए, सब्जेक्ट थ्री चाहिए। देखिए चार्ट भी इंसर्ट होता चल रहा है साथ में। सब्जेक्ट फोर आया, सब्जेक्ट फाइव आया, यहाँ पर सब्जेक्ट सिक्स आया, सब्जेक्ट और टोटल मार्क्स आ गया, ठीक है, एवरेज आ गया और ग्रेड आ गया। तो जो जो चाहिए वही वही केवल आ रहा है। देखिए यहाँ पर अगर हम यहाँ पर सब्जेक्ट को हटा देते हैं, टोटल मार्क्स, एवरेज और ग्रेड देखते हैं, तो यहाँ से केवल वही हमें दिखाई पड़ेंगे। तो इन सब पे टिक हटा दीजिए और फिर आप देख सकते हैं कि केवल आपको क्या क्या मिल रहा है, टोटल मार्क्स, एवरेज और ग्रेड मिल रहा है। तो अगर मैं ग्रेड को हटा देता हूं और इसको भी हटा देता हूं तो देखिए ये केवल टोटल मार्क्स ही आपको नजर आ रहा है, आ रहा है कि नहीं, देखिए यहाँ पर, ठीक है। इसको यहाँ से ड्रैग करके छोटा बड़ा कर सकते हैं आप और खींच करके ऊपर नीचे लेके आ सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और इसको थोड़ा सा यहाँ से रिसाइज करके छोटा कर लेते हैं और इसको थोड़ा सा बड़ा करेंगे ऐसे। तो देखिए यहाँ पर सबसे ज्यादा मार्क्स किनके हैं वो भी आपको बहुत स्पष्ट रूप से पता चल रहा होगा। जिसकी जिसका ये पिलर सबसे ऊंचा है उसी का सबसे ज्यादा मार्क्स है, तो यानी साक्षी शर्मा करके हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल मार्क्स इन्हीं का सबसे ज्यादा है, थ्री थर्टी सिक्स यहाँ पे दिख भी रहा है। तो दोनों कंपेयर करके भी आप देख सकते हैं कितना ये बेहतरीन है, ठीक है। ये नेम के हिसाब से है, अगर आप नेम के बजाय कुछ और चाहते हो तो ये कुछ और भी कर सकते हैं आप इसको, लेकिन आपको सेलेक्ट भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये चार्ट वाली बात समझ में आई होगी कि चार्ट कैसे क्रिएट करना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you for watching this video.